थम जाता है हर तूफान, बवंडर भी रुक जाते हैं, और जब हौसलों में हो जान तो पर्वत भी झुक जाते हैं। साथियों, एक और नई क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आपका एक वीडियो एक टॉपिक का सीरीज चल रहा था, जिसमें आज आपका वीडियो नंबर है फोर्टी सिक्स, फोर्टी फाइव हो चुका है। हाँ, एक बात और बता दूं कि फोर्टी फोर नंबर वीडियो मैं काफ़ी पहले पढ़ा दिया था, क्योंकि वो कोण वाला टॉपिक था, इंपॉर्टेंट था, तो आप उसे अगर प्लेलिस्ट में देखोगे तो नीचे ऊपर आपको मिल जाएगा। ठीक है, टॉपिक चल रहा है Trigonometry यानी त्रिकोणमिति। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही खास है। देखिए, पिछले क्लास में मैंने आपको बताया था कि इनके सबके मान आप कैसे बिना रटे कैसे समझेंगे कैसे। देखिए, कोई भी चीज़ रटना अलग बात है, समझना अलग बात है। अगर आप रटोगे तब वो चीज़ें टाइम पे भूल जाती हैं, समझ लोगे तो आप अगले को भी बता सकते हो। तो क्वेश्चन क्या है कि sine thirty equal one upon two, तो कॉस फोर्टी फाइव का मान बताइए। ये वो वाला मान नहीं है, कैसा, जैसे आप जानते हो कि साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, कॉस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है, है ना, कॉस जीरो का मान क्या होता है, वन होता है। ये वाला मान यहाँ पे नहीं रखना है। यहाँ पर यदि कह रहा है यानी इसके सापेक्ष इसका निकलना है। इसका मतलब क्या है मैं बताता हूँ आगे। देखिए, आपने सुना होगा बचपन में लाल बटा कक्का, सुना है? नहीं सुना? बताता हूँ इसका क्या मतलब है। देखिए, जो तीनों मुख्य त्रिकोणमितीय अनुपात हैं उनका त्रिभुज की भुजाओं के आधार पर एक सूत्र होते हैं, एक एक अलग अलग। जैसे देखो साइन थीटा, ठीक है, कॉस थीटा और टेन थीटा, यही आपके मुख्य तीनों त्रिकोणमितीय मान हैं। अगले कम से कम दस मिनट देखना, सब क्लियर हो जाएगा आज। ठीक है भैया। तो यहाँ यल का मतलब लंब, ए का मतलब आधार, के का मतलब कर्ण है। देखो फुल फॉर्म पहले से लिखा है। तो बच्चा एक के लिए इसको पहले निकाल लोगे, ये कितना के लिए हो जाएगा, साइन के लिए। ठीक है, यल अपान के, यल अपान के का मतलब तुम समझ गए हो, लंब बटे कर्ण। देखो यल अपान के बन रहा है ना, तो यानी लंब बटे कर्ण, ये किसका बन गया भैया, ये बन गया साइन का। अब याद रखना कि साइन थीटा बराबर जो सूत्र है वो क्या है, लंब बटे कर्ण। आगे इसका हर जगह यूज होगा और इतना बार यूज होगा कि आप इसे चाह के ना बुला पाओगे। ठीक है, अगला वाला बच्चा है कॉस, ये क्या है, कॉस थीटा के लिए ए बटा के, ए का मतलब क्या है, वहां पे देखो आधार, और के का मतलब क्या बच्चा, कर्ण है मेरे भैया, क्या है, कर्ण। अगला एक लास्ट जो बच रहा है वो क्या है, वो बच रहा है A L upon A, L मतलब लंब और ए मतलब आधार, यानी लंब बटे आधार। तो यहाँ पे बात समझना, मैं कहना क्या चाहता हूँ, ये आपके मुख्य फार्मूले हो गए सभी के। ठीक है, ये किसका था, टेन का था, याद रखना भूलना नहीं। ये किसका बच्चा, टेन का भैया, टेन थीटा का। ये बाय डिफॉल्ट फार्मूले हैं जो हर जगह लगेंगे। जिंदगी में कभी भी त्रिकोणमिति पढ़ोगे, जहां भी त्रिभुज चतुर्भुज की बात आएगी ये जरूर लगेंगे। ठीक है, तो ये अब आपको याद हो जाएंगे इस बेस पर। अगर कभी आपको पूछा जाए साइन थीटा बराबर क्या होता है, तो याद कर लो यल अपान के, लंब बटे कर्ण। एक एक तो याद नहीं होगा, लाल बटा कक्का याद रखना, ठीक है, लाल बटा कक्का। लाल में तीन स्पेलिंग है, कक्का में तीन है, तो और तीन है मुख्य त्रिकोणमिति जजमान, साइन कॉस टेन, ठीक है। तो क्या बन गया ये, लंब बटे आधार, ठीक है भैया, डन। अब देखो इनका यूज क्या है, कहाँ है, अभी तुरंत दिखाता हूं तुम्हें। देखो बताओ, किसी त्रिभुज में कोण के सामने वाली भुजा लंब होती है, याद रखना इसको। समकोण एक अपवाद है, समकोण में ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे इसको एक अलग चीज है, इसको भी समझ लो। अगर कोण ए पर बन रहा है, कहा जाए कि मान लीजिए साइन ए बराबर यहाँ पर बताओ क्या होगा, लंब बटे कर्ण, कर्ण बटे लंब, ये हो सकता है दो दिया, ये पांच दिया है, क्या होगा इस आधार पे। फिर यहां से आप देखोगे साइन ए के लिए जो लंब होगा वो पी क्यू होगा, लेकिन अगर बी वाला कोण लोगे तो बी के लिए सामने वाली भुजा पी आर क्या होगा, लंब होगा, ठीक है। अभी सब हथियार दे रहा हूं आपको, अभी युद्ध तो बाकी है, देखो युद्ध अभी बाकी है, छह मिनट अभी और है, दस मिनट में खत्म होगा ना। साइन थीटा के लिए कौन सा सही है बताओ, जल्दी से फटाफट बता दो, कमेंट में जरूर बताना। वन अगर आपको लगता है कि ये वाला सही है लंब बटे आधार, तो आप कमेंट में लिखना वन ए या वन बी, ठीक है। ये सी वाला है तो वन सी या वन डी, ऐसे लिखना। बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। देखिए बहुत से बच्चे जो सीरियसली पढ़ने वाले हैं वो बिल्कुल हमारे दिलों में बसते हैं, और वो देखो कितने प्यार से आंसर दे रहे हैं, और कुछ तो बतिया रहे हैं इसी में, उनको तो मार मार के भगाता हूँ। चलो तो लाल बटा कक्का से अगर हम एक स्पेलिंग पहला वाला निकाल लें भाई साहब, यल और कक्का से के, तो लंब बटे कर्ण क्या बनता बच्चा, लंब बटे कर्ण। तो मेरे भैया लंब बटे कर्ण कहीं है, कहीं है का है ना वो बी वाला है ना, तो इसका करेक्ट आंसर है कौन सा, लंब बटे कर्ण। हो गया। अगला, बिल्कुल सब प्रैक्टिस हो जाए आपका इसी क्लास में। कॉस थीटा के लिए बताओ, जल्दी बताइए, जो अभी शुरू में बताया हूं इसको अगले भाग में देखोगे तो और बेहतर क्लियर हो जाएगा। अभी यहां पर मैं जो कुछ संभव है सब क्लियर कर रहा हूं। कॉस थीटा के लिए याद करिए कि लाल बटा कक्का में भाई साहब एफ ए था, तो लाल बटा कक्का में कॉस के लिए दूसरे दूसरे वाले लेटर थे, सेकंड नंबर वाले ए बटा के, ए मतलब आधार और के मतलब कर्ण, यानी आधार बटे कर्ण। खोज लो कहाँ है, आधार बटे लंब ये नहीं है, आधार बटे कहीं है ये नहीं है। है भैया तो मिस्टेक हो रहा है, मैं कौन सही नहीं है। आधार बटे कर्ण कोई है नहीं है, तो इसमें क्या हो जाएगा, नॉन ऑफ these, एक भी सही नहीं है, कोई भी सही नहीं है। आपको उत्तर पता होना चाहिए बस, इसमें कोनो नहीं सही है। इसमें एक ऑप्शन और भी होना चाहिए था, नॉन ऑफ these, और वही सही है, ठीक है। मतलब की बात समझो बस। अगला बताओ टेन थीटा के लिए, कॉट के लिए। हाँ एक चीज और नहीं बताया मैं आपको, कॉट का आपको तब समझ में आएगा जब आपको ये चीज पता हो। वैसे पिछली क्लास आप देखे हो तो पता होगा, टेन का उल्टा होता है कॉट।
बताया हूँ ना पिछली क्लास में? हाँ बताया हूँ, ठीक है। तो टेन का आप मालूम कर लो, अगर आपको कॉट का नहीं पता है तो आप टेन का मालूम कर लो। तो टेन का क्या होता भैया? देखो लाल बटा कक्का से क्या होता है, लाल बटा कक्का में बच्चा लास्ट वाले लेटर लेते हैं यल और ए, है ना, यल और ले मतलब लंब बटे आधार, ठीक है, क्या लंब बटे आधार। अब कॉट जो है टेन का उल्टा होता है, तो लंब बटे आधार का क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। क्या हो जाएगा, आधार बटे लंब। कोई है, कोई है आधार बटे लंब? नहीं है, तो नॉन ऑफ दी डी वाला हो जाएगा। आप सिर्फ कॉन्सेप्ट समझो बस, कोई सही है या नहीं है, सूत्र जान लो बस आप कौन कौन सा है। इसमें बताओ कॉसेक थीटा, देखो कॉसेक थीटा जो है भैया वो उल्टा है किसका, कॉसेक थीटा जो है वो उल्टा है साइन थीटा का। साइन थीटा का तुम जानते हो, क्या जानते हो, लाल बटा कक्का, लाल की जगह क्या लिख रहा है ये, मिस्टेक ना करो भाई, लाल बटा कक्का। साइन के लिए पहला वाला लेटर होंगे दोनों यल अपान के, यानी लंब बटे कर्ण, तो लंब और कर्ण है कहीं, ये है सी वाला, यानी फोर में सी सही है। समझ में आ रहा है ना, मजा आ रही कि नहीं बता दो एक बार मुझे। चलो टेन बाबू खुद आ गए, बताइए। अभी एक सवाल दूँगा इसी पे जबरदस्त वाला, क्योंकि दस मिनट में करना, मैं तीन मिनट बचा है ना। देखो टेन थीटा का मान, देखो अभी अभी मैं आपको दिखाया मेरे भाई कि लाल बटा कक्का इसका क्या होता है, बेस होता है। तो टेन तीसरे नंबर पे आता है, तीसरे वाले लेटर इसके लिए होंगे यल अपान ए, यल अपान ए मतलब लंब बटे आधार, लंब बटे आधार कोई है कहीं, देखो खोजो, है ना बी वाला, तो पाँच में बी क्या हो जाएगा सही। अब ये सब तीन पाँच जितना वजह ही किया, इसका मतलब क्या है, यूज क्या रियल में भाई, क्या बकवास कर रहे हो, इतनी देर से मजा नहीं आ रही, मतलब समझ में नहीं आ रही क्या है लाल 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 कक्का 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 लाल पीला क्या हो रहा है, बताता हूँ ये लाल पीला का मतलब क्या है, यूज क्या है। देखो जैसे अब यहाँ पर क्या है भैया, समझना भैया, भैया समझना, ये क्या है, एक त्रिभुज है, ऐसे बना लो, मैं इसको मान लेता हूँ कि क्या है, त्रिभुज है, समझना मगर प्यार से समझना, चलो प्यार से समझोगे तो अच्छी बात होती है। ये क्या है, कोण बन गया एबीसी, यहाँ पे समझना। अब यहाँ पर ये कोण बन गया, मान लो कि तीस अंश बना दूँ, काय को मैं तीस बीस अंश बना दूँ, कुछ भी बना लो, चलो कोण इस पे बना है मान लो बस, ठीक है। चलो साइन थर्टी इक्वल, लिख लो, क्या दिक्कत है। चलो अब क्वेश्चन क्या कहता है, यदि साइन तीस इक्वल एक बटा दो तो, तो और कॉस फोर्टी फाइव का मान, यहाँ पर अब आपको स्टैंडर्ड वैल्यू फोर्टी फाइव का नहीं रखना इसका, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस आधार पे इसके सापेक्ष यदि sine thirty one upon two है तो कॉस फोर्टी फाइव क्या होगा वो निकालना है। अगर आपसे सिंगल सिंगल पूछता कि साइन फोर्टी फाइव कॉस फोर्टी फाइव, तो वो फिर आप साड़ी वाला मान बताते, अलग बात थी, समझ रहे हो। अब इनका यूज कैसे करोगे समझो।
आओ इधर देखो भैया, देखो देखो देखो, मगर प्यार से देखो, देखो कैसे ये यदि वदि लिखते लिखते कितनी बार लिख रहा भाई, यहाँ पे हल लिखना है, क्या करना है, देखो दिया है, गिवन लिखो, गिवन इज्जत के साथ मैं पूरा बताता हूँ ना। साइन थर्टी इक्वल कितना, वन अपॉइंट टू। आपको पता है लाल बटा कक्का वाली कहानी, आप बताओ, है ना, लाल बटा कक्का लंब बटा कर्ण, क्या होता है भैया, लंब बटा कर्ण होता है साइन का। अब यहाँ आ गया इसका यूज, जिस पे कोण बनता है उसके सामने की भुजा का होती है, उसके सामने की भुजा लंब होती, तो मैं पहले बता चुका हूं। जिस भुजा पर कोण बनता है वो भुजा आधार होती है, और बाकी दोनों मिल जाए तो बचा हुआ हिस्सा कर्ण का होता है, बात खत्म। और कर्ण पहचानने का एक और तरीका है, किसी भी त्रिभुज का जो कर्ण है सबसे बड़ी भुजा होती है। इसको हिंदी में बोलते हैं आधार, इंग्लिश में बेस बोलते हैं, इसको इंग्लिश में परपेंडिकुलर बोलते हैं, इसको इंग्लिश में हाइपोटेनस बोलते हैं। ऐसे कुछ होता है, ऐसे कुछ नहीं, सही वही होता है। समझ पाए कि नहीं? चलो तो ये हो गया। अब इसमें करना क्या जरा देखना भाई, दस मिनट तो हो चुका है यार। आ, हमें क्या क्या दिया है, लंब और कर्ण। तो लंब का मान क्या है, इसके सापेक्ष देखो एक है, कर्ण का क्या है, दो है। तो कर्ण क्या है भाई साहब, दो है, लंब कितना है, एक है, हमने रख दिया। हाँ, अब इनका जो हिस्सा था इनको हटा दो यहाँ से, क्योंकि इनका कोनो मतलब यहाँ है नहीं, बस केवल और केवल इनको समझने के लिए तुम्हें लिखा था, ठीक है। अब हमें ये चीज निकालना है, आधार, ठीक है। इसमें एक पाइथागोरस प्रमेय भी आपको समझना है। पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा अगली क्लास में, अभी तुम सिर्फ इतना जान लो बस। किसी भी समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय जो होती है वो होती है कर्ण का स्क्वायर इक्वल आधार का स्क्वायर धन लंब का स्क्वायर, ठीक है। ये क्या होती है आपका, ये पाइथागोरस प्रमेय होती है। इसी को उलट पलट के अगर लंब निकालोगे तो माइनस में हो जाएगा, कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर, आधार निकालोगे तो कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ये क्या है, पाइथागोरस प्रमेय। इसमें हम किसी भी त्रिभुज के तीनों भुजाओं में से एक अज्ञात भुजा को प्राप्त कर सकते हैं इसकी सहायता से, ठीक है। हमें निकालना बच्चा आधार, क्या निकालना है, आधार हमें फाइंड करना है। मैं आधार दूसरे पेज पे निकाल के यहाँ लाके चिपका दूंगा, ठीक है। हमारे पास लंब है और क्या है, कर्ण है, ठीक है। लंब कितना बच्चा देख लो मेरे भैया, लंब एक है, कर्ण दो है। आओ, कर्ण कितना है, दो है, तो मैंने यहाँ दो मान रख दिया, और आधार नहीं पता है, हमें यही को फाइंड करना था। लंब एक था तो एक का क्या हो गया, स्क्वायर, ये हो गया चार, और ये आधार का स्क्वायर और धन एक। अब देखो चार माइनस एक बराबर आधार का स्क्वायर, ये इधर से आएगा इधर हो जाएगा माइनस, तो ये तीन बराबर आधार का स्क्वायर, इधर से स्क्वायर हटेगा तो क्या होगा, इधर हो जाएगा वर्गमूल, क्या हो जाएगा भैया, वर्गमूल। तो ये रूट तीन बराबर क्या हो जाएगा, आधार, यानी आधार क्या आ गया, रूट तीन आ गया।
ये कितना आ गया भैया? रूट तीन आ गया। बातों को समझना बस, ठीक है? डन। अब हमें सब मिल गया। अब हम कॉस 45 निकाल सकते हैं। पहले नहीं निकाल सकते, तुम्हें पता है क्यों? बताता हूँ क्यों। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना वजह ही फालतू है का किया, ऐसे निकाल लेते डायरेक्ट उत्तर का मतलब था। देखो बताता हूँ तुम्हें, जो कॉस 45 है, आप ये बताओ कॉस का सूत्र क्या होता है? लाल बटा कक्का फे, लाल का का ए, है ना? आधार बटे कर्ण होता है। क्या होता है बच्चा? आधार बटे कर्ण। अगर हमें आधार नहीं पता था तो हम इसका मान कैसे निकाल सकते थे? नहीं निकाल सकते थे। अब आधार मिल गया है रूट तीन और कर्ण कितना है? दो, तो ये हो गया। समझ में आया ना? ये इसके सापेक्ष है वैल्यू, वरना कॉस 45 की वैल्यू वन अपॉन रूट टू होती है, लेकिन ये इसके तुलना के रूप में ये लिखा गया है कि यदि साइन तीस अगर एक बटा दो है तो उसके सापेक्ष कॉस 45 इतना होगा। बात समझ में आया? ये पूरा एक प्रोसेस था जो आपने सीखा। मैं दस मिनट में बोला था, तेरह मिनट हो गया, ठीक है। और हाँ, अगर आप नहीं समझ पाए, कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करिए, मैं उसको बताऊंगा। और दूसरी बात, एक बड़ी गुड न्यूज है, वो क्या है? basic Maths सीखने वालों के लिए गुड न्यूज है कि संगम बैच आपका आने वाला 27 अक्टूबर से शुरू हो रही, दिवाली के जस्ट पहले, ठीक है। संगम बैच 27 अक्टूबर से स्टार्ट हो रही है और इसमें बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा। फी एंड अदर डिटेल के लिए व्हाट्सएप पे संपर्क करें, ठीक है। बिल्कुल जीरो से सिखाएंगे, ये तो पक्का जान लो आप, प्रॉमिस है पूरा। फी एंड अदर डिटेल के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप करें और संगम बैच ज्वाइन करें, और जिससे आप घर बैठे गणित सीख पाएं, ठीक है। बाकी फ्री सीरीज के लिए आप इसे फॉलो करते रहिए जो आप देख रहे हैं। यहाँ पर आपका कुछ नहीं लगने वाला, आराम से पढ़िए, प्यार से पढ़िए, कभी भी पढ़िए, कैसे भी पढ़िए। वीडियो ऑनलाइन देखेंगे, डाउनलोड नहीं करेंगे तो मैं आपको पूरा कोर्स यूट्यूब पे दूंगा, लेकिन इसमें समय काफ़ी लंबा लगता है। अगर आप वीआईपी सुविधा चाहते हैं तो बैच ज्वाइन कर लें, बहुत कम फीस में, नाममात्र फीस में, मतलब समझ लो तीस चालीस रुपया महीना लगभग लगेगा कम से कम, बस यही ज़्यादा, उतने में आप पूरा एकदम मैथ में मास्टर बन जाओगे। तो टाइम खराब ना करें, एनरोल करें, आज ही इंक्वायरी करें। धन्यवाद। कुछ बचा है किसी के दिल में, मन में, तो मुझे बता दो कमेंट में।